Yes, so hello everyone, Hitesh here and today we're gonna talk about a web series called Game of Thrones. आज हम इसके सीजन टू एंड episode seventh के बारे में बात करने जा रहे हैं। वेल आई होप कि आपने इसके पहले एक्सप्लेन करे हुए सारे एपिसोड्स को बहुत ही ध्यान से देखा होगा, क्योंकि स्टोरी काफी ज्यादा घूमी फिरी है, हर जगह पैरेलल सीन्स होते हैं और बार बार हर कैरेक्टर पर सीन्स शिफ्ट होते जाते हैं। तो अगर अभी तक आपने इसके पुराने एपिसोड्स को नहीं देखा तो उन सभी का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर उन सभी को चेकआउट कर सकते हैं। So now without wasting time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत में हम थियोन को देख पाते हैं और इस वक्त वो अपने ही लोगों पर काफी गुस्सा होता है, क्योंकि एक रात पहले उसके चंगुल से ब्रैन, होडोर और साथ ही उसका छोटा भाई निकलकर भाग चुका था। लेकिन हालांकि ये गैर जिम्मेदारी वो अपने सर पर भी लेता है, क्योंकि कल रात वो ओशा के साथ था। लेकिन अब क्या करें, अगर जो लोग भागे हैं उन्हें पकड़ना भी जरूरी था, इसलिए वो उन लोगों को पकड़वाने के लिए अपने जंगली कुत्ते उनके पीछे भेज देता है। थियोन इस वक्त इतना ज्यादा गुस्से में था कि बस अगर वो लोग उसके सामने आ जाते तो वो उन्हें जान से मार डालता। तभी मिस्टर ल्यूविन उससे कहते हैं कि थियोन, इस वक्त तुम काफी ज्यादा गुस्से में हो, कहीं गुस्से गुस्से में तुम कोई बड़ी गलती ना कर बैठो। ब्रैन स्टार्क के परिवार से है, पूरा राज्य उनके सामने झुकता है। अगर तुम सोच लो वो जिंदा है तो उनकी वैल्यू है, और अगर वो मर गए तो उनकी कोई वैल्यू नहीं है। और अगर तुम वैल्यू पाना चाहते हो तो उन्हें जिंदा रखना ही तुम्हारा असली मकसद होना चाहिए। अब चाहे भले उसे गुलाम बनाकर रखो या अपना शागिर्द, वो तुम पर डिपेंड करता है। साथ ही वो ये भी कहते हैं कि किसी भी वक्त रॉब स्टार्क अपनी सेना के साथ में यहाँ पर आ सकता है, और अगर उसे यहाँ पर कोई भी नहीं मिला तो तुम दोनों के बीच में जंग छिड़ सकती है। तभी थियोन कहता है कि उसकी सेना मुझसे काफी दूर है, उससे पहले तो मेरी बहन की सेना ही यहाँ तक पहुंच जाएगी, और अगर जंग होगी भी तो हम ही उसमें जीतेंगे। जिसके बाद वो अपने काम पर वापस लग जाता है और तभी उसके कुत्ते ब्रैन की खुशबू सूंघते सूंघते उन सभी को एक किसान के घर तक ले आते हैं। थियोन अपने कुछ आदमियों के साथ वहां पर पहुंचता है और वह हर जगह ब्रैन को ढूंढने लगता है, पर वो उन्हें कहीं नहीं मिलता। उस घर में सिर्फ वही किसान और उसके दो बच्चे थे। मास्टर ल्यूविन कहते हैं कि यहाँ पर कोई भी नहीं है, हमें यहाँ से चलना चाहिए। लेकिन थियोन का गुस्सा इस वक्त सातवें आसमान पर था, इसलिए वो मास्टर ल्यूविन को वहां से भगवा देता है और उसके बाद उस किसान को जान से मारकर उन दोनों के बच्चों को जिंदा जला देता है और वापस उन्हें निकालकर अपने महल में लाकर उल्टा टांग देता है। इस हादसे से सभी को लगता है कि उनके राज्य में उनके राजा यानी कि ब्रैन और रिकॉन दोनों को ही मार दिया गया है। जिसके बाद में सीन शिफ्ट होता है जॉन स्नो पर, जो कि इस वक्त यग्रिट के साथ होता है। रात भर चिपक कर सोने के बाद में अब ये दोनों सुबह अपनी अगली जर्नी पर निकलने के लिए तैयार थे, मगर रास्ते में आगे जाते वक्त यग्रिट उससे बार बार कहती है कि तुम पहले कभी किसी लड़की के साथ सोए नहीं हो ना। तब वहां पर जॉन स्नो से कहता है कि मेरा काम नाइट्स वॉच का है और मैंने अपनी जिंदगी वेस्टरॉस की रक्षा के लिए कुर्बान कर दी है। बातों ही बातों में दोनों के बीच में गर्मा गर्मी बढ़ जाती है और ये दोनों एक दूसरे से लड़ने लगते हैं। जहां एक तरफ तो यग्रिट कहती है कि तुम लोगों ने हमारी जमीन पर अवैध शोषण करके हमारा इस्तेमाल करके बीच में एक बड़ी सी दीवार खड़ी कर दी और जो आज तक हजारों सालों से हम रहते आए हैं हमारी जमीन को खुद के नाम कर लिया। तो जॉन उसे कहता है कि वो नेड स्टार्क का बेटा है और उसके पूर्वज भी यहाँ पर रहा करते थे।
उसके अंदर भी द फ़र्स्ट मैन का खून है और फ़र्स्ट मैन वही शख्स है जिनका खून तुम्हारे अंदर और मेरे अंदर भी दौड़ रहा है। तो येग्रिट उससे कहती है कि अगर तुम्हारे अंदर भी फ़र्स्ट मैन का ही खून है तो फिर आखिर तुम लोग हमें क्यों मारते हो? हालाँकि जॉन के भाई पर इन जंगलियों ने हमला किया था और साथ ही आए दिन इनके लोगों को मारा भी करते थे, मगर इस वक्त जॉन के पास में कोई भी जवाब नहीं होता। अब यहाँ पर मैं आपका फ़र्स्ट मैन से थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन करवा देता हूँ। बेसिकली फ़र्स्ट मैन वो लोग थे जिन्होंने आज से हज़ारों साल पहले व्हाइट वॉकर्स के खिलाफ जंग लड़ी थी। यहाँ पर चलते चलते येग्रिट अपनी बातों में जॉन स्नो को फंसाकर एक ऐसी जगह पर ले आती है जहाँ पर उसके खुद ही के लोग मौजूद थे और अब जॉन स्नो पर खतरा बढ़ चुका था, जिसके बाद में सीन दिखाया जाता है टाइवन लैनिस्टर पर, जो कि इस वक्त चिंतित था कि आखिर उसके शख्स को किसने जान से मारा और उसकी जान का बदला लेने के लिए वो वहाँ के चौकीदारों को फांसी पर लटकवा कर बाकी लोगों के मन में दहशत पैदा करता है कि जो भी मुजरिम है सामने आ जाओ वरना सभी का यह हश्र होगा। लेकिन इतना करने के बावजूद भी कोई भी शख्स आकर उसे सच्चाई नहीं बताता, क्योंकि वहाँ के लोगों को तो खुद भी नहीं पता था कि आखिर टाइवन के लोगों को किसने मारा। जिसके बाद में जब वो अपने केबिन में पहुँचता है तो आर्या उसके लिए खाना लगाती है, लेकिन टाइवन उस खाने को खुद खाने की जगह उसे आर्या को खाने के लिए कहता है। एक छोटी बच्ची को खाना खाते देख वो उसके साथ बात करने लगता है और साथ ही उसके तेज दिमाग और प्रेजेंस ऑफ़ माइंड को देखकर उसकी तारीफ़ भी करता है। वही इन बातों से हमें ये भी पता चलता है कि आज से हज़ारों साल पहले जब हैरन हाल एक बहुत ही बड़ा महल हुआ करता था, तब टारगेरियंस ने ड्रैगन्स का यूज़ करते हुए इस पूरे महल को जलाकर खाक कर दिया और इसी वजह से आज हैरन हाल की ये हालत है। वहीं पर एल्टन लेनेस्टर सरसी का संदेश लेकर रॉब स्टार्क के पास आता है और उन्हें बताता है कि आपने जो भी मांगे लेनेस्टर परिवार से रखी थी, उन लोगों ने आपकी एक भी मांग को नहीं माना और सारी की सारी खारिज कर दी है। हालाँकि रॉब चाहता तो अपना गुस्सा उतारने के लिए उसके दूत को वहीं पर जान से मार सकता था, मगर वो ऐसा नहीं करता। इसी वक्त यहाँ पर टेलेसा पहुँच जाती है और कहती है कि हमारे यहाँ पर मेडिकल इक्विपमेंट्स या फिर कह सकते हैं कि मेडिकल दवाइयों की कमी हो चुकी है और काफ़ी सारे लोग इस वक्त भी घायल हैं। तुम जहाँ पर भी जा रहे हो, प्लीज़ वहाँ से मेडिकल सेवा ज़रूर लेते आना, क्योंकि यहाँ पर लोगों की जान पर बनी हुई है। तो रॉब कहता है कि क्यों ना तुम भी मेरे साथ चलो और तुम्हें जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो सब कुछ ले लो। यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है रात में और हम देख पाते हैं एल्टन और जेमी लेनेस्टर को। वेल I know कि इस जेमी को हम करीब दो तीन एपिसोड्स के बाद देख रहे हैं, लेकिन अब मेन कैरेक्टर है तो कहीं ना कहीं तो आना ही था। वेल, यहाँ पर एल्टन जेमी के साथ बात करने लगता है और ये भी बताता है कि वो उसका काफ़ी बड़ा फ़ैन है, क्योंकि जेमी को सातों किंगडम्स का सबसे बड़ा नाइट माना जाता था। लेकिन इस वक्त जेमी के मन में काफ़ी गुस्सा भरा पड़ा था और वो नहीं चाहता था कि किसी से भी बात करे, इसलिए गुस्से में आकर वो वहीं पर एल्टन को जान से मार डालता है, क्योंकि उसका परिवार उसकी मदद नहीं कर पा रहा था। ये देखकर वहाँ पर कार स्टार्क नाम का एक शख्स आता है, जो कि होता बेसिकली स्टार्क्स के परिवार का ही है। वो तो बस ये देखने आया था कि आखिर हो क्या रहा है, लेकिन जेमी का गुस्सा उस पर भी निकल पड़ता है और वो उसे भी जान से मार डालता है और कैसे तैसे अपने आप को फ्री करके वहाँ से भाग जाता है और देखते ही देखते स्टार्क्स के सिपाही उसे पकड़कर बंदी बना लेते हैं और उसे वापस से उसी कैद में डाल देते हैं। अब यहाँ पर दो लोगों के कत्ल की वजह से लोगों का गुस्सा जेमी पर बिल्कुल भड़का हुआ था, इसलिए वो तो उसे जान से मारने ही वाले थे कि तभी वहां पर कैटलिन स्टार्क पहुंच जाती है और जेमी को बचा लेती है। जिसके बाद में रात को कैटलिन अब जेमी के पास उससे मिलने के लिए आती है, मगर अगेन गर्मा गर्मी में जेमी और साथ ही कैटलिन के बीच में भी लड़ाई हो जाती है। वो उससे कहती है कि तुम्हारे जैसा नाकारा इंसान मैंने आज तक कहीं नहीं देखा, आखिर अपने ही कजन भाई को कौन जान से मारता है। तो जेमी यहाँ पर कहता है कि मैं चाहे कैसा भी इंसान हूँ, लेकिन तुम्हारे पति नेड स्टार्क से तो काफी अच्छा ही हूँ। हालांकि मैं अपनी बहन सरसी के साथ सोया जरूर हूँ, मगर मेरा प्यार उसके लिए सच्चा था, लेकिन तुम्हारा पति नेड स्टार्क न जाने कितनी औरतों के साथ सोया है। और इन दोनों के बीच में एक जबरदस्त लड़ाई हो जाती है। वहीं पर हम सांसा को देख पाते हैं जिसके इस वक्त पीरियड्स स्टार्ट हो चुके थे और व्हाइट चादर खराब कर देने की वजह से वो अपने निशानों को मिटाने की कोशिश करती है और तभी वहां पर श्रेया पहुंच जाती है। सांसा उसे बताती है कि अगर सरसी को ये बात पता चल गई कि मेरे पीरियड्स आने शुरू हो चुके हैं और मैं प्रेग्नेंट होने की कैपेबल बन चुकी हूँ, तो वो मेरी शादी जॉफरी के साथ करवा देगी, जो कि मैं बिल्कुल नहीं चाहती। तभी वहां पर श्रेया उसकी मदद करने लगती है, लेकिन उसी बीच वहां पर सरसी की एक दूसरी दासी आकर ये सारी बातें सुन लेती है। उसे पकड़ने के लिए पीछे पीछे श्रेया भागती है, लेकिन तभी ये सारी चीजें हॉर्न देख लेता है और जाकर सरसी को सब कुछ बता देता है। जिसके बाद में सरसी उनके रूम में आती है और सांसा को समझाती है पीरियड्स आना अच्छी बात है, और साथ ही वो उसकी फ्यूचर लाइफ के बारे में भी उससे बातें करने लगती है और ये बताती है कि भले ही तुम्हारा राजा तुमसे प्यार करे या ना करे, लेकिन तुम्हारे बच्चे तुमसे हमेशा प्यार करेंगे। जिसके बाद में सीन शिफ्ट होता है रात में और यहाँ पर टीरियन सरसी को बताता है कि धीरे धीरे करके स्टैनिस के शिप्स हमारी ओर आ रहे हैं और एक जंग का आगाज होने वाला है। जहां तक मुझे खबर मिली है उनके पास करीब 200 से ज्यादा शिप्स हैं और हमारे पास इतने नहीं है। अगर जंग छिड़ी तो वो हमसे जीत जाएंगे। तो सरसी कहती है कि आने दो जिसको भी आना है, जो भी आएगा हमारे रास्ते में हम उसके ऊपर वाइल्ड फायर बरसाएंगे। वेल बातों ही बातों में यहाँ पर टीरियन जॉफरी के बारे में भी जिक्र करता है और सरसी को कहता है कि अब तुम्हारा बेटा तुम्हारे हाथ से निकलता जा रहा है। तो रिप्लाई में सरसी कहती है कि हाँ मैं इस बात को जानती हूँ, मगर अब काफी देर हो चुकी है और वो अब काफी ज्यादा आगे निकल चुका है। जिसके बाद में सीन शिफ्ट होता है कार्थ में और हम देख पाते हैं डेनरिस को, जिसको इस वक्त काफी बड़ा धक्का लगा होता है क्योंकि उसके तीन ड्रैगन्स कोई और लेकर भाग गया था। ये बात इस वक्त तक जोरा के पास भी पहुंच चुकी थी, इसलिए वो सारे काम छोड़कर सीधा डेनरिस के पास आ जाता है और उसे सिंपैथी देता है। तब जाकर डेनरिस को लगता है कि हाँ कोई तो है जो मेरे साथ है। जिसके बाद बड़ी ही उम्मीदों के साथ में डेनरिस जोरा को कहती है कि तुम ही मेरी आखिरी उम्मीद हो, प्लीज कैसे भी करके मुझे मेरे ड्रैगन्स वापस ढूंढ कर ला दो। जिसके बाद में जोरा उन ड्रैगन्स को ढूंढने के लिए उसी मास्क पहनी औरत के पास जाता है और उसे पूछता है कि आखिर वो ड्रैगन्स कहाँ पर हैं। तो वो औरत बताती है कि उन्हीं राज्य के तेरह लोगों में से किसी एक के पास में वो ड्रैगन्स हैं और ये भी बताती है कि अब डेनरिस उन तेरह में से किसी एक के साथ में है। तो यहाँ पर ये लोग प्लानिंग बनाते हैं, जिसके बाद में डेनरिस डेक्सस के साथ में बाकी बारह लोगों के सामने पेश होती है और कहती है कि मुझे मेरे ड्रैगन्स वापस चाहिए, जिसके पास भी वो हैं वो मुझे दे दो। मगर ये लोग तो यहाँ पर हाथ खड़े कर देते हैं और कहते हैं कि इनको उसके ड्रैगन्स के बारे में कुछ नहीं पता। तभी वहां पर वो जादूगर टकला खड़ा होता है और कहता है कि मैं आपको आपके ड्रैगन से मिलवा सकता हूँ, और साथ ही ये भी कहता है कि वो अंडे मुझे कार्थ के राजा ने दिए हैं, लेकिन कार्थ का तो कोई राजा था ही नहीं। इस बात को सुनकर डेनरिस को थोड़ा अचंभा होता है और वो जैसे ही अपने आसपास देखने लगती है, तब उसे पता चलता है कि उस जादूगर ने अपने ढेर सारे रूप बना लिए हैं और उन बारह लोगों को वो जान से मार डालता है। और जिस नए राजा की बात हो रही थी वो और कोई नहीं बल्कि डेक्सस ही था। और अब उसका कहर डेनरिस पर भी बरसने वाला था, लेकिन तभी वहां पर जोरा पहुंच जाता है। और इसी तगड़े सस्पेंस के साथ में ये शानदार एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। सो गाइस, क्या होगा इसके नेक्स्ट एपिसोड में? क्या डेक्सस अपने गुस्से के चलते डेनरिस को जान से मरवा देगा, या फिर स्टैनिस की फौज पहुंच जाएगी सरसी और जॉफ्री को खत्म करने के लिए, या फिर एक बार और जेमी लेनिस्टर स्टार्स के सैनिकों से बचने की कोशिश करेगा? तो इन्हीं सभी सवालों के जवाब पाने के लिए बने रहिए मेरे साथ। तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।